Hello, very very good morning students of class eighth. Welcome once again in Hindi video. Students, आज हम आपको आपके व्याकरण पुस्तक की udbodhan व्याकरण पुस्तक से पाठ नंबर 18, lesson नंबर 18 आपको कराएँगे। तो चलिए हम लोग पाठ पर चलते हैं। पाठ का नाम है बच्चों वाक्य विचार। इस पाठ में हमें वाक्य के संबंध में सारी जानकारी दी गई है, पढ़ाया गया है। तो देखिए चलते हैं। इसमें इन्होंने कहा है कि सबसे पहले प्रश्न आता है कि वाक्य है क्या चीज़। तो हम आपको बता दें कि जो शब्दों का समूह होता है जिसमें हमारी, हमारे मनोभावों को, हमारी बात को पूरी तरह से, अ, समझा जाए, कहा जाए, वही वाक्य होता है। तो चलिए हम पहले इसको डेफिनेशन में देख लेते हैं। येलो चार्ट में देखिए आप, शब्दों का वह व्यवस्थित समूह जो हमारे विचारों एवं भावों को पूर्ण रूप से व्यक्त करता है। शब्दों का ऐसा समूह जो हमारे विचार, भाव जो भी हैं उसको, हमारी बात को पूरा स्पष्ट कर रहा है, व्यक्त कर रहा है, वाक्य कहलाता है। जैसे आप उदाहरण में देख सकते हैं, वह दिल्ली जाएगा, बच्चा स्कूल जाता है। इसमें जो बात हम कहना चाह रहे हैं वो स्पष्ट हो रहा है। अब यहाँ पे बच्चों इन्होंने बताया है वाक्य की विशेषताएँ, मीन्स वाक्य की क्या विशेषता होती है। तो देखिए हम इसे पढ़ेंगे। वे सार्थक शब्द जो व्याकरण के नियमों में बच जाते हैं और वाक्य का निर्माण करते हैं, एक तो ये विशेषता होती है। वाक्य हमारे मनोभावों को पूर्ण व शुद्ध रूप से प्रकट करने में समर्थ होता है। ठीक है। वाक्य के आवश्यक अंग कर्ता और क्रिया होते हैं। ठीक है, कर्ता और क्रिया मिलके ही वाक्य को बनाते हैं। सामान्य वाक्य में कर्ता, कर्म और क्रिया का एक निश्चित क्रम होता है। इसको ऑर्डर वाइज अरेंज किया जाता है, तब वो वाक्य का रूप लेता है। वाक्य में विशेषण और क्रिया विशेषण आदि पदों का प्रयोग करने से वाक्य का विस्तार होता है। बातचीत करते समय कभी-कभी कर्ता और क्रिया पदों के बिना भी वाक्य बनाए जाते हैं। तो ये आपकी विशेषताएँ हो गई वाक्य की। अब आप आ जाएँगे वाक्य के अंग। वाक्य के कितने पार्ट होते हैं? अंग पार्ट, जैसे आपने इंग्लिश में भी पढ़ा है, दो पार्ट होते हैं, सब्जेक्ट प्रेडिकेट। तो वही यहाँ हिंदी में होता है उद्देश्य विधेय। आप यहाँ देख सकते हैं वाक्य के मुख्य दो अंग होते हैं, पहला उद्देश्य, दूसरा विधेय। तो देखिए उद्देश्य के सामने सब्जेक्ट लिखा हुआ है, विधेय के सामने प्रेडिकेट लिखा हुआ है। तो जो फर्स्ट पार्ट होता है उद्देश्य होता है और दूसरा पार्ट उसका प्रेडिकेट होता है। नेक्स्ट पे हम लोग आ जाते हैं, इसमें उदाहरण देख लीजिए। जैसे रितु बर्तन साफ कर रही है, तो रितु तो उद्देश्य हो गया, सब्जेक्ट हो गया, और विधेय हो गया प्रेडिकेट, बर्तन साफ कर रही है। मतलब, अ, कौन कर रहा है, मेन सब्जेक्ट वो हो जाता है, और क्या कर रहा है वो प्रेडिकेट में आ जाता है। इसी तरह वह खाना खा रहा है। तो ये आपके उदाहरण हो गए बच्चों। अब आप आ जाइए उद्देश्य और विधेय को विस्तार से जानने के लिए तो देखिए यहाँ पे इन्होंने बताया कि वाक्य में उद्देश्य कर्ता तो होता है, कभी-कभी उद्देश्य में ऐसे शब्दों का प्रयोग भी आ जाता है जो उद्देश्यकर्ता को विशेषता बताते हैं। जैसे बच्चा पढ़ रहा है, इसमें बच्चा उद्देश्य है। अब यहाँ आ गया चार बच्चे पढ़ रहे हैं, तो इसमें बच्चे उद्देश्य के साथ चार विशेषण को भी जोड़ा जाए, मतलब चार बच्चे दोनों को उद्देश्य में लिखा जाएगा, ठीक है। अब प्रेडिकेट को देखिए आप, विधेय को, वाक्य में विधेय के साथ जुड़ा अतिरिक्त पद विधेय का विस्तार कहलाता है। विधेय के विस्तार में विशेषण, कर्म पूरक, क्रिया विशेषण पद होते हैं। जैसे देखिए आप उदाहरण में, रितु ने सब विद्यार्थियों को देशभक्ति का गीत सुनाया, ठीक है। हमारी कार धीरे धीरे चल रही है, तो इसमें ये धीरे धीरे चलिए सब विधेय में आ जाते हैं। अब आता है अर्थ के आधार पर वाक्य को दो भागों में बांटा गया है, एक अर्थ के आधार पर, एक रचना के आधार पर। अर्थ के आधार पर हम वाक्य के और भी जो उसके पार्ट्स हैं, भाग हैं, जान लेंगे, भेद हैं। तो देखिए ये कह रहे हैं अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद हैं, ठीक है बच्चों। वाक्य वा, अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद हैं। पहला है इसमें ये लिखा है यहाँ पे देखिए आप, अर्थ के आधार पर वाक्य के आ, को आठ प्रकार के माने गए हैं। पहला इसमें है विधानवाचक वाक्य। विधानवाचक में सिंपल सेंटेंस होते हैं नियम के अनुसार, जैसे वह प्रतिदिन व्यायाम करता है, हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है, आदि आदि। और निषेधवाचक वाक्य में नेगेटिव सेंटेंस होते हैं, जैसे वह चल नहीं सकता, वहाँ पर मत थूको, कछुए से भागा नहीं जाता, इस तरह से जो हैं ये निषेधवाचक में आते हैं। थर्ड है इनका प्रश्नवाचक। जिन वाक्यों में प्रश्न पूछा जाता है प्रश्नवाचक शब्द होते हैं, जैसे तुम्हारे पिताजी क्या करते हैं, तुम कहाँ जा रहे हो, ये सब प्रश्नवाचक हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर फोर, संकेतवाचक। संकेतवाचक में हमें क्या करना है बच्चों, तुम मेरे साथ चलते तो बात बनती, ये है आपका जिनसे संकेत के भाव उत्पन्न होते हैं। यदि वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, सूर्य उदय होगा तो अंधकार नष्ट होगा, ये सब संकेतवाचक हैं। अब इसमें संदेहवाचक आ गया। संदेहवाचक में वाक्य में संदेह रहता है, ठीक है, जैसे शायद वह घर वापस नहीं आएगा, संदेह है आने में, आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता। अब तक वह घर पहुंच चुका होगा, I am not confirm, तो इसलिए इसमें संदेह है। इस तरह के वाक्य संदेहवाचक में आते हैं। इच्छावाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य में क्या होता है बच्चे, कहने वाले व्यक्ति की इच्छा, कामना, शुभकामना, आशा, आशीर्वाद, ये सब। जैसे ईश्वर करे तुम सदा सुखी रहो, ये हमारी इच्छा है, मनोकामना है, शुभकामना है। भगवान करे तुम्हारी लंबी आयु हो, तो ये सब जो है इच्छावाचक वाक्य के अंतर्गत आता है। आज्ञावाचक वाक्य में क्या होता है बच्चों, जैसे हम किसी से कुछ रिक्वेस्ट कर रहे हैं या आदेश दे रहे हैं और विनती कर रहे हैं या उसे आज्ञा दे रहे हैं। जैसे कृपया सीट पर बैठ जाइए, विशाल तुम कमरे से बाहर चले जाओ, कृपया कल फिर आइए। इस तरह का जो वाक्य है वो आपका आज्ञावाचक में आता है। और लास्ट वन विस्मयादिबोधक। विस्मयादिबोधक वाक्य में क्या होता है बच्चों, जिन वाक्यों में विस्मय, हर्ष, शोक, घृणा, क्रोध आदि मनोभावों को प्रकट करते हैं, ये विस्मयादिवाचक होता है। अरे तुम किसके बेटे हो? अरे मतलब अचानक से हमारे मुंह से निकला, किसी को देखकर कोई मेरे घर आया है, हम किसके बेटे हो, एकदम अचंभित होकर, है ना। वाह कमाल कर दिया, कोई हमने बहुत अच्छी चीज़ देखी, बहुत अच्छा किसी का प्रस्तुति देखी, प्रेजेंटेशन देखा, एकदम मुंह से निकलता है वाह कमाल कर दिया। तो ये जो वाह, अरे, ओह, इस तरह के शब्द पहले आ जाते हैं हमारे भाव वाले और बाद में सेंटेंस होता है, ये विस्मयादिबोधक के अंतर्गत आते हैं। तो बच्चों इस प्रकार का ये आठ विधानवाचक, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक, संकेतवाचक, संदेहवाचक, इच्छावाचक, आज्ञावाचक, विस्मयादिवाचक, ये आठ प्रकार आपके अर्थ के आधार कर, पर होते हैं और इन सब के ये उदाहरण लिखे हुए हैं। अब आप क्या करेंगे, यहाँ आ जाएंगे, रचना के आधार पर वाक्य के भेद। तो देखिए रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं। रचना माने बनावट। रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। तो देखिए सरल वाक्य में क्या होता है, सिंपल सेंटेंस। वह क्रिकेट खेलता है, तमन्ना कार चलाती है, बच्चे हंसते हैं, ये सरल वाक्य हो गया। संयुक्त वाक्य में क्या होता है बच्चों, संयुक्त वाक्य में दो या दो से अधिक उपवाक्य और किंतु तथा परंतु ये सब लगाकर समुच्चय बोधक होता है। जैसे विशाल दिल्ली गया और बहू को भी साथ ले गया, गार्ड ने हरी झंडी हिलाई और गाड़ी चल दी, ये सब आपका संयुक्त वाक्य में आ गया। मिश्रित वाक्य में क्या होता है बच्चों, जिन वाक्यों में एक मुख्य वाक्य और अन्य उपवाक्य कार्य करते हैं वो मिश्रित वाक्य होता है। जैसे जब वह यहाँ पर आया तब सुबह नहीं हुई थी। जब वह यहाँ पर आया एक सेंटेंस है और वो उसके सुबह नहीं होने पर डिपेंड है, तो ये दो वाक्य एक साथ आए हैं। इस प्रकार एक दूसरे पर निर्भर हैं, आश्रित हैं, इसलिए मिश्रित वाक्य हो गया बच्चों। अब हम नेक्स्ट पेज पर आते हैं। नेक्स्ट पेज पर भी इसके उदाहरण दिए गए हैं मिश्रित वाक्य के। गर्मी इस तरह बढ़ती गई तो कई लोग मारे जाएंगे। इसमें आ, मारे जाएंगे डिपेंड है गर्मी के बढ़ने पर, ठीक है। <clears throat> इसी प्रकार और भी इसमें उदाहरण दिए गए हैं। फिर हम आते हैं वाक्य परिवर्तन में। हमें वाक्य परिवर्तन करने के लिए भी आता है। जैसे सरल वाक्य है, इसको हमें संयुक्त में बदलने को आएगा, मिश्रित में बदलने को आएगा। तो देखिए, जैसे बच्चा दूध पीकर सो गया, तो इसको हम संयुक्त में बनाएंगे तो बच्चे ने दूध पिया और सो गया। हमें उसमें कंजक्शन डालना है, समुच्चय बोधक शब्द डालना है। ऐसे ही मिश्रित वाक्य में हो जाएगा, बच्चे ने इतना दूध पिया कि वह सो गया। उसका दूध पीना, सोना दूध पीने पे डिपेंड हो गया ना, आधारित हो गया, आश्रित हो गया, तो दो सेंटेंस हो गए यहाँ पे, ये मिश्रित वाक्य हो गया, ठीक है। अब आप इसमें दूसरा, विशाल और तमन्ना खेलने गए, विशाल खेलने गया और तमन्ना भी खेलने चली गई। राहुल बाहर बैठकर पढ़ने लगा, राहुल बाहर बैठा और पढ़ने लगा। विशाल और तमन्ना दोनों खेलने गए। राहुल कमरे में गया और वहाँ वह पढ़ने लगा, ठीक है, ये मिश्रित हो गया। अब हम पहुँचते हैं इसके अभ्यास पर। आइए अभ्यास करते हैं। इसमें क्वेश्चन नंबर वन, पहले बच्चों प्रश्न देखिए आप, प्रश्न के उत्तर हम बताते हैं। वाक्य की परिभाषा अपने शब्दों में लिखिए। तो आप फर्स्ट पेज पर आ जाएंगे इसके, ये आप येलो चार्ट में फोकस करेंगे। ये देखिए, ये इसके परिभाषा है, आंसर नंबर वन हमने लगाया है, लेकिन चूंकि उदाहरण भी देना होता है तो आप ये ऊपर इसके येलो चार्ट के ऊपर दो उदाहरण लिखे गए हैं, ये आप दोनों इसमें लिख सकते हैं। अब आप आएंगे सेकंड क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन में कह रहे हैं, रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के हैं, प्रत्येक का नाम लिखिए। तो आप यहाँ इस पेज पे आ जाइए, देखिए, ये देखिए, रचना के आधार पर वाक्य के भेद, ये आंसर नंबर टू। रचना के आधार पर वाक्य के तीन प्रकार हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य। तीनों का नाम लिख देना है आपको। यहाँ पे ये आंसर आपका कंप्लीट हो जाएगा, नाम लिख देंगे तो। फिर आप थर्ड क्वेश्चन पे आइए। थर्ड क्वेश्चन है, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद हो, कितने भेद होते हैं, प्रत्येक का नाम लिखिए। तो आप यहाँ सेकंड पेज पर आइए बच्चों, ये रहा, ये है।
अर्थ के आधार पर यहाँ से आप ये देखिए, ये लिखा है, यहाँ हमने आंसर नंबर थ्री लगा दिया है और इसी को काट कर अर्थ के लिख देना है आपको। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ प्रकार, वाक्य आठ प्रकार के माने गए हैं। अब इसमें इन सब के नाम लिखने हैं, तो आप ये रेड कलर से जो नाम है वन टू, नेक्स्ट पेज पे आ जाइए, थ्री प्रश्नवाचक, फोर संकेत, फाइव संदेह, सिक्स शिक्षा, सेवन आज्ञा और एट विस्मयादि। ये आप आठों के नाम लिख देंगे। अब आप आ जाएँगे फोर्थ क्वेश्चन पर। वाक्य के कितने अंग हैं, प्रत्येक के एक एक उदाहरण देने हैं आपको। तो आप आ जाएँगे फर्स्ट पेज पर। ये आप देखिए यहाँ पर वाक्य के आंसर नंबर फोर, वाक्य के मुख्य दो रूप, दो अंग माने गए हैं, उद्देश्य और विधेय, दोनों का नाम लिख देंगे। फिर दोनों के नाम के सामने आप इनका एक एक उदाहरण लिख देंगे। उदाहरण आप यहाँ से देख लीजिए, ये है, ये है, यहाँ से लिख दीजिए ऊपर से ऋतु बर्तन, ऊपर उद्देश्य हेडिंग डाल देना और विधेय डाल देना। उद्देश्य के नीचे आप ऋतु लिखेंगे, विधेय के जैसे इसमें लिखा हुआ है ऐसे दो उदाहरण आपको लिख देना है। ये आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा, आंसर नंबर फोर। तो बच्चों यहाँ आपका लेसन नंबर एटीन कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गया। अब आपका रिक्त स्थान आ जाता है। यहाँ इन्होंने पूछा रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं, ठीक है, यहाँ तीन भरना है हमें। फिर वाक्य के दो अंग हैं, उद्देश्य और विधेय। फिर है अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं। बच्चों यहाँ लिखने से रह गया, यहाँ पे आप आठ लिख लेंगे, आठ भेद होते हैं। वाक्य हमारे मनोभावों को पूर्ण रूप से स्पष्ट करने में समर्थ होता है, ठीक है। अब आता है question number three. Question number three में हमें रचना के आधार पर वाक्यों की पहचान करनी है। गुरु जी के आते ही बच्चे चुप हो गए, ये आपका संयुक्त वाक्य हो गया। फिर जब पिताजी आएँगे हम घूमने चलेंगे, मिश्र वाक्य, मिश्रित वाक्य, ठीक है। और मैं पुरस्कार जीतने वाले तुम्हारे मित्र को पहचानता हूँ, सरल वाक्य। और आया फोर्थ, गार्ड के झंडी हिलाते ही गाड़ी चल दी, संयुक्त वाक्य। ये आपका संयुक्त वाक्य हो गया। अब हम आ गए अर्थ के आधार पर वाक्य पहचान कर लिखिए। तो देखिए इसमें पृथ्वी के चारों ओर घूमती है, विधानवाचक। बाहर कौन खड़ा है, प्रश्नवाचक।
वाह, क्या शतक लगाया, विस्मयादिवाचक। शायद आज वर्षा हो, संदेहवाचक। ये आपका पार्ट कंप्लीट हो गया। अब आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएँगे। ये नेक्स्ट पेज पर आपका लेसन नंबर नाइनटीन है बच्चों। इसमें एक्सरसाइज नहीं है कुछ कराने को, इसमें शब्द भंडार हैं ये लेसन नंबर नाइनटीन में, उन्नीसवें पाठ में। इसमें आपको पर्यायवाची, विलोम, हर तरह के शब्द की वैरायटी दी गई है जिसे आपको स्वयं याद करना है। तो ये देखिए, ये पर्यायवाची है, एक सा अर्थ बताने वाले जिन्हें हम समानार्थी भी कहते हैं, वो पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। तो ये इनका पूरा ये चार्ट है, ये आपको लर्न करना है। फिर आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे। नेक्स्ट पेज पर विलोम है। विलोम को जो शब्दों के विपरीत अर्थ को प्रकट करते हैं उन्हें विलोम कहते हैं या विपरीतार्थक कहते हैं। तो ये शब्द भंडार हैं पूरे, इनके विलोम शब्द भी हैं, ये आपको लर्न करना पड़ेगा। अब आप आइए अनेकार्थी पे। एक शब्द के अनेक अर्थ बताने वाले शब्द को अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे योग, योग माने जोड़ भी होता है, योग माने मुक्ति भी होती है, योग माने उपाय भी होता है, योग माने ध्यान भी होता है। तो अलग-अलग इसके अनेक मीनिंग हैं। तो इस तरह के जो शब्द हैं इनका ये भंडार है, ये आपको लर्न करना है पूरा चार्ट। अब आप नेक्स्ट पे आ जाएंगे। नेक्स्ट पे है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। इसमें एक शब्द समूह होता है जिसके लिए एक शब्द होता है, वो दिया गया है। जैसे दर्द से भरा हुआ, दर्दनाक, जानने की इच्छा, जिज्ञासा। तो इस तरह इसमें बहुत सारे दिए गए हैं। पूरा एकदम चार्ट आपको, ये आपको पढ़ना पड़ेगा और लर्न करना पड़ेगा। नेक्स्ट पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट पे है श्रुति संभिन्नार्थक। सुनने में एक सा लगने वाला लेकिन थोड़ा भिन्न होता है उनका मीनिंग। जैसे अवधि, अवधि, इसमें एक पे छोटी की मात्रा है, एक पे बड़ी की मात्रा है, लेकिन दोनों की मीनिंग भी अलग है। अवधि जो है वो एक भाषा है, ठीक है, और अवधि जो है वो समय को बताता है। तो ये श्रुति संभिन्नार्थक है, सुनने में एक से लेकिन भिन्न अर्थ प्रकट करने वाले हैं, है ना, इसलिए इसका नाम श्रुति संभिन्नार्थक दिया गया है। ये भी आपको बच्चों लर्न करना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ उदाहरण देख सकते हैं, अनल माने आग होता है, बट अनिल माने आयु, वायु होता है। तो इस तरह से इसमें भिन्न अर्थ हैं। अब आता है एकार्थ प्रतीत होने वाले शब्द। कुछ शब्द होते हैं जिनकी मीनिंग लगता है एक है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, थोड़ा सा उनमें डिफरेंस होता है। जैसे अधिक शब्द है, उसको भी हम ज़्यादा में ही प्रयोग करते हैं, और पर्याप्त शब्द है उसे भी हम ज़्यादा में प्रयोग कर लेते हैं। लेकिन अधिक का मीनिंग होता है ज़रूरत से ज़्यादा, जितनी की आवश्यकता थी जितनी चीज़ की उससे अगर ज़्यादा होता है तो अधिक आना चाहिए। और पर्याप्त तब आता है कि जितने की हमें ज़रूरत थी उतना है, उसमें कम नहीं है, तो वहाँ पे पर्याप्त का प्रयोग होता है। तो इस तरह यहाँ पे बहुत सारे शब्द दिए गए हैं, अच्छाई, भलाई है, इस तरह का। तो ये आपका एकार्थ प्रतीत होने वाले शब्द हैं, इनको आप याद करेंगे। और यहाँ पर आपका पाठ नंबर उन्नीस भी पूरा हो गया। तो हम उम्मीद करते हैं कि सब बच्चे ये जो भी हमने पाठ आपको नाइनटीन और एट्टीन कराया है, इसमें से एक्सरसाइज कंप्लीट करके और वीडियो को सुनकर क्वेश्चन आंसर को कॉपी में करके और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करेंगे, क्योंकि बच्चों अब आपका एग्ज़ाम बहुत जल्दी ही आने वाला है। बहुत जल्दी कहने का तात्पर्य है नेक्स्ट मंथ में। All the best, take care all of you and keep your study well.